उजास, प्रवेशिका, भाग एक, पाठ तीन, हमारा रहन सहन, भाग छह, कहानियाँ, पृष्ठ चौरासी, मिलकर पढ़िए, कहानियाँ। एक, हमारे मास्टर जी कहते हैं कि बेटा खूब पढ़ो और खूब मेहनत करो, सबकी मेहनत से देश आगे बढ़ता है। हाँ बेटा, जैसे हमारे किसान, सैनिक, मजदूर, खिलाड़ी आदि मेहनत करते हैं, देश का नाम रोशन करते हैं। पापा, मैं भी मेहनत करके देश का नाम रोशन करूँगा। इस पृष्ठ पर एक चित्र भी दिया गया है। इस चित्र में एक बच्चा अपने पिताजी से बातें करता दिखाई दे रहा है और उनके पीछे एक गोदाम बना है। गोदाम में एक ट्रक है और ट्रक से कुछ व्यक्ति माल उतारते हुए और कुछ बोरियाँ लादकर जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर एक ट्रक भी खड़ा है। ट्रक में बोरियाँ लदी हैं। कुछ व्यक्ति बोरियाँ उतार रहे हैं और कुछ व्यक्ति अपनी पीठ पर बोरियाँ लादकर गोदाम में जाते दिखाई दे रहे हैं। बातचीत के लिए एक, आप या आपके परिवार के सदस्य क्या-क्या काम करते हैं? उन कामों को करने में आपके सामने क्या-क्या समस्याएँ आती हैं? दो, आपके हिसाब से कौन-कौन लोग बहुत मेहनत करते हैं? तीन, शारीरिक श्रम वाले कामों के बारे में आमतौर पर लोगों की क्या राय रहती है? क्या आप उससे सहमत हैं? क्यों? अब आप स्वयं इन प्रश्नों को पढ़िए और इनका उत्तर भी खोजिए। शिक्षक निर्देश, सहभागियों के साथ श्रम, मजदूरी, जेंडर आदि से जुड़े मुद्दों पर चर्चा करें। सहभागियों को बताएँ कि स्त्री पुरुष या पति पत्नी एक दूसरे के पूरक हैं, सहयोगी हैं। मेहनत करने के महत्व पर भी बातचीत करें। पृष्ठ पिचासी। आपको घर के काम में मम्मी की मदद करते देख मुझे बहुत अच्छा लगता है पापा। हाँ बेटा, एक दूसरे की मदद से ही परिवार चलता है। पति पत्नी जीवन साथी भी हैं और सहयोगी भी। हाँ पापा, मैं भी घर के कामों में मदद करूँगा। आयुष्मान गोस्वामी। इस पृष्ठ पर एक चित्र है। इस चित्र में एक बच्चे के साथ उसके मम्मी पापा को दिखाया गया है। बच्चा कुर्सी पर बैठा है। मम्मी कुर्सी पर बैठकर एक पुस्तक पढ़ रही है। खाने के टेबल पर कुछ बर्तन रखे हैं।
एक कुर्सी खाली है और बच्चे के पास पिता खड़े हैं। उनके हाथ में एक बर्तन है और बच्चा अपने पिता से बातें कर रहा है। बातचीत के लिए एक, क्या आपके घर में स्त्री और पुरुषों के काम बटे हुए हैं? दो, अगर स्त्री और पुरुष दोनों ही बाहर काम करते हैं तो घर पहुंचकर किसे कौन से दायित्व निभाने चाहिए और क्यों? तीन, स्त्री और पुरुष के बीच बटे हुए कामों की सोच समाज के लिए किस तरह घातक है? चार, दोनों कहानियों में बच्चों का जवाब समाज को बदलने में किस तरह मदद करेगा? अब आप इन प्रश्नों के उत्तर स्वयं खोजें और इसका उत्तर भी लिखें। पृष्ठ छियासी, वर्णमाला। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए ए, ओ, औ, क, ख, ग, घ, ङ, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, ळ, ढ, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह, क्ष, त्र, ज्ञ, श्र।